भी हैं, सीधे इनसे बातचीत भी करेंगे घर में जाने से पहले। आप कहाँ थे उस दौरान जब उपद्रवी जो आपके घर में दाखिल हुए?
जी, हम लोग घर में थे, मगर जब वो लोग उपद्रवी लोग जब घर में तोड़ फोड़ करने लगे, घर जलाने लगे, तो हम लोग धान में छुप गए। उसके जी जी, धान के खेत में हम लोग छुप गए।
धान का खेत मतलब इसके पीछे आपका खेत है।
वहाँ पे भी लोग डंडा लाठी लेके ढूंढे, मगर एक दो लोग को चोट भी आई है। और उसके बाद एक से डेढ़ घंटे के बाद जब पुलिस आई है तो सेफ हम लोग को चौकी लेके गई है, महसी तहसील। वहाँ पे हमें सेफ रखा गया है। फिर पुलिस के प्रशासन के उसमें निगरानी में हमें यहाँ घर पे छोड़ा गया है। अभी पुलिस हमारे
आज आप लोग मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी मिलने वाले हैं, क्या कहेंगे मुख्यमंत्री जी से?
जी जी अभी आएंगे। अभी जो नुकसान हुआ है वो मतलब हमारा जो हमें मतलब खाना पानी तो है नहीं, सब जला दिए हैं जो मतलब था, तो अभी उस लिए कुछ तो मतलब सरकार हम लोग का कुछ तो मतलब वो करे, सहायता करे, उन्हीं के ऊपर जो है मतलब सब निर्भर है।
घर में कितने सदस्य हैं आप लोग?
हम लोग तो दस पंद्रह लोग हैं, मतलब पूरा तो गांव के मतलब हैं सौ डेढ़ सौ लोग, जो मतलब अभी तो सब बेघर हैं।
मैं आपको और भी तस्वीर, अभी भी और तस्वीरें आपको यहाँ पर दिखाता हूँ।
अभी भी डर बना हुआ है।
और भी फैमिली मेंबर्स हैं घर के, इनसे बात करते हैं। आप कैसे यहाँ से भागी जब उपद्रवी जो है आपके यहाँ,
जब आए सब घर वर सब तोड़े लगे, फिर भी पल्ला उल्ला तोड़े, आग लगाए, जो कुछ चीज़ बस पैसा कौड़ी सब सबने आग लगा दिया, उठा लगे, लूट ले गए। कुछ नहीं रखे, ना कपड़े ना खाने पीने के लिए, कुछ ना है घर पे।
सब आपके हवाले कर दिए सब?
ईमान सब सब ले गए, कुछ नहीं रखने।
आप आपका लोग कहाँ छिपी थी जिस दौरान ये हादसा?
धान में, धान में छिप गई थी।
धान में। मैंने उपद्रवी को आप लोग आते हुए देखी, अगर पुलिस कहे कि पहचान लेंगे तो पहचान लेंगे आप लोग?
हाँ, धान में नहीं जानते, हमें नहीं जान पाए थे, हमने जान नहीं पाए, सब लेट थे धान में।
आप लोग बस लेट गए थे, जान बचाना मुश्किल था।
हाँ हाँ, बस अपन अपन जान खाली ले लेके भागे न बस।
जब पुलिस आई तब, जब पुलिस आई तब आप लोग बाहर निकले।
हाँ, जब पुलिस आएगी तब बाहर निकले।
और भी हमारे साथ यहाँ पर लोग हैं। ये बताइए, आपके आंखों में आंसू है? जा-, जाहिर तौर पे जिसका भी घर में आगजनी होगा उसके आंखों में आंसू होगा। आप, आप उपद्रवियों को, एंटी सोशल एलिमेंट को पहचान लेंगे जब जो लोग आपके घर में दाखिल हुए?
सर, हमें पहचानने का मौका नहीं मिला है। हजारों की तादाद में पब्लिक इधर से थी, इधर से आई, हम अपनी जान बचाने के लिए, अपने बच्चों की जान बचाने के लिए सिर्फ भागे घर छोड़ के। बस खाली हमारी जान बची है, जो सर पर कपड़ा शरीर पर है ये बचा हुआ है, बाकी कुछ नहीं बचा है हमारे घरों में। जो जिसको मिला लूट कर ले गए और हमारे घर को पूरा पूरी तरह से आग के हवाले किया गया। पेट्रोल डीजल उनके पास कहाँ से आया वो तो उन्हीं को पता है।
हालांकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने साफ-साफ लफ्जों में कहा है कि जो भी एंटी सोशल एलिमेंट है उनको बख्शेंगे नहीं, उनके स-, अ, अ, सख्त से सख्त कार्रवाई उनके खिलाफ होगी।
वो मुख्यमंत्री हैं, राज्य चला रहे हैं, उनको हम लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर पता है कि उपद्रवियों पर कैसी कार्रवाई करनी चाहिए। जैसे कई जगहों पर उन्होंने बहुत बढ़िया फैसला किया है,
यहाँ भी उन पूरा भरोसा है,
पूरा भरोसा है हमारे मुख्यमंत्री से, हमें आस है, आस अपने मुख्यमंत्री से ही लगाएंगे, अपने प्राइम मिनिस्टर से ही लगाएंगे, और किससे लगाएंगे। हमें इंसाफ चाहिए। हमारा नुकसान तो आप देख ही रहे हो, आपकी आंखों के सामने है।
आप भी, आप भी इस, यहीं इसी घर के सदस्य हैं।
जी जी, हमारा घर वहाँ है, वहाँ पे भी पूरा जला दिए, हमारा घर भी जला दिए सर, सब गाड़ी फूंक दिए सर, बकरी बच्चा थे वो भी सब पटक पटक के मार दिए, हमारी बहन के कपड़ा उपड़ा फाड़ दिए, बेइज्जती जितना हो सका बेइज्जती किए हैं वो। घर के सामने दीवार खड़ी थी वो सब दीवार गिरा दिए हैं, बकरी बच्चा ना पाए तो ऐसे पटक दिए हैं, पटक पटक के मार दिए हैं जान से उनको, भैंस वैंस के ऐसे मार दिए हैं, चाकू छुरी मार दिए हैं। क्या करें हम गरीब आदमी, क्या करें, हम लोग को कोई गलती नहीं थी सर, ना हम किसी चीज़ में गए, ना हमारा गांव का कोई आदमी गया, बस गलती ये है कि हम लोग भारत में रहते हैं, इतनी यही गलती।
अरे, आज आप लोग मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलने जा रहे हैं, क्या कहेंगे मुख्यमंत्री जी?
मंत्री जी से भाई यही, यही एक खाली एक हम लोग का बस खाली एक, एक ही है कि जो भी हम लोग के साथ में हुआ है बहुत गलत हुआ है। और सबसे बड़ी चीज़ अगर हो सके उनके अगर पक्ष में हो तो कुछ हम लोग के ऊपर नज़रें करम करें ना, अगर नहीं करेंगे सर,
बिल्कुल होगा वो, क्योंकि मुख्यम-, मुख्यमंत्री ने एक साफ लफ्जों में कहा है कि उपद्रवी जो हैं उनको बख्शा नहीं जाएगा, इसीलिए उन्होंने Amitabh Yash ADG law and order को भेजा।
sir आवाज़ें लगाई जाती हैं, आस पड़ोस में आके आवाज़ें लगाती हैं, मारो मारो मारो, छोटे छोटे बच्चे हैं, कहाँ ले जाएंगे, कहाँ ले जाएंगे। पुलिस प्रशासन जब तक आए आए तब तक तो यहाँ सब आग लगा दी, कुछ नहीं बचा घर में, एक दाना नहीं बचा कि उसको खा लें हम लोग। क्या करें भैया।
और भी यहाँ पर मैं आपको तस्वीरें दिखाता हूँ, इस घर की तस्वीरें दिखा रहा हूँ। इस घर में आगजनी हुई है। आ, कल जब, अ, एंटी सोशल एलिमेंट पहुंचे थे तब आगजनी हुई है। घर के अंदर की तस्वीरें आ, मैं कैमरे पे आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये आगजनी की तस्वीरें हैं यहाँ पे। ये, ये देखिए यहाँ पे आ, आगजनी की तस्वीरें, घर का जितना सामान उसको जला दिया गया। हमारे साथ, आ, यहाँ पर देख पा रहे हैं गांव के काफ़ी ज़्यादा तादाद में यहाँ पर लोग, आ, मौजूद हैं, आ, जो लगातार डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, उनकी आंखों में आंसू हैं। जाहिर तौर पे जी उनका घर जलेगा उनके आंखों में आंसू होगा। और जो एंटी सोशल एलिमेंट होते हैं वो कुछ नहीं देखते हैं, वो सिर्फ नुकसान पहुंचाते हैं किसी भी तरीके से। ये तखत है, कभी यहाँ इस तखत पे दोपहर में, रात में, शाम को लेटा करता था कोई, अब इसको पूरी तरीके से आ, आग के हवाले यहाँ पर, आ, कर दिया गया है।
और भी हम आपको तस्वीरें यहाँ पर दिखाते हैं, और भी घर के अंदर दाखिल होते हैं। उसके बाद ये घर का अनाज है, गेहूं है, जिसे किसान पैदा करता है और इस घर के जो किसान हैं वो गेहूं पैदा करते थे और ये गेहूं है। जरा जी इसको मैं तस्वीर देखिए, गेहूं को भी आग नहीं बख्शा गया, यह अनाज है और इसको भी नहीं बख्शा गया, इस ये भी आग के हवाले किया गया है। ये लहसुन है, लहसुन को देखिए, लहसुन जलकर खाक हो चुका है। पूरा किसान जो मेहनत करके खेतों में लहसुन पैदा करते हैं उसको जलकर खाक, इसीलिए इनके आंखों में आंसू हैं। ये किचन है, किचन की तस्वीरें हम आपको दिखाएं तो ये देखिए, ये किचन की तस्वीरें हैं। इसको पूरा यहाँ अंदर गेहूं वगैरह रखा हुआ है, गेहूं को भी पूरी तरीके से जलाकर खाक कर दिया गया है। ये अनाज देखिए, देखिए ये अनाज है, ये देखिए ये अनाज, ये अनाज देखिए जरा कैमरे पे, इसको जलाकर खाक किया गया। अब इन लोगों का यही कहना है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से ये मिलेंगे आज, और मुख्यमंत्री जी से, योगी आदित्यनाथ से ये बस यही कहने वाले हैं कि इन्हें इंसाफ चाहिए। जिस तरीके से आगजनी हुई है, जिस तरीके से उपद्रवियों ने उपद्रव मचाया है, और ये जान बचाने के लिए ये पूरा परिवार जो है अंदर खेत में दाखिल हो गया। दूसरी तस्वीर और भी भयावह है, दूसरी तस्वीर और भी ज़्यादा भयावह है। आ, ये देखिए, घर का सारा सामान जला दिया गया है, पूरा का पूरा सामान जला दिया गया। तखत पर बच्चे जो बच्चे बच्चे इससे पढ़ाई करते हैं। चलो ये देखिए, आ, बच्चे इससे पढ़ाई करते हैं, बच्चे इससे पढ़ाई करते हैं। मुर्गा और लोमड़ी की कहानी, मुर्गा और लोमड़ी की कहानी, ये किताब पूरी तरीके से जला दिया गया है, आधा जला है आधा नहीं जला है।